नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट और आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg। नए साल की हार्दिक शुभकामनाएं आप सभी दर्शकों को, और 1 जनवरी को जिनका बर्थ डेट है या फिर मैरिज एनिवर्सरी है उन्हें हमारी तरफ से बधाई। हम बात कर रहे हैं 1 जनवरी 2019 मंगलवार के दिन का आपका राशि। सबसे पहले पंचांग। 1 जनवरी 2019 तिथि एकादशी, नक्षत्र स्वाति, पक्ष कृष्ण, योग धृति, मंगलवार का दिन, चंद्रमा तुला राशि में और दोपहर 3 बजे से 4:30 बजे तक राहु काल का समय है। इस समय कोई भी नया और शुभ कार्य ना करें। अभिजीत मुहूर्त है दोपहर बारह बजकर चार मिनट से दोपहर बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक। दोस्तों, rashifal की शुरुआत करने के पहले आपके लिए एक जरूरी बात। 2019 का स्वामी बृहस्पति है, इसलिए यह साल बहुत अच्छा रहेगा। खासकर महिलाओं के लिए ये साल बहुत अच्छा है, उनके लिए बहुत ही ज़्यादा खुशहाल रहने वाला है और धन सुख के लिए भी बहुत अच्छा है, यानी सभी के लिए ये साल लाभकारी है। लेकिन एक और चीज़ है, जिनका जन्म का तारीख 3, 12, 21 और 30 है, इनके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। और जिनकी अभी उम्र 21, 30, 39, 48 और 57 ये उम्र हो रही है, उनके लिए बहुत ही सुंदर ये वर्ष चल रहा है और अच्छा रहेगा। साथ ही जिनका जन्म मार्च, जून, नवंबर और दिसंबर के महीने में हुआ है, उनके लिए भी बृहस्पति मजबूत होने के कारण ये साल बहुत अच्छा रहने वाला है। दोस्तों, अगर इस पूरे साल में आप गायत्री मंत्र का पाठ करते हैं या फिर वैसे भी गायत्री मंत्र का पाठ करने से बुद्धि तेज होता है और एक सुरक्षा कवच सा बन जाता है। साथ ही भगवान सूर्य को हल्दी मिलाकर जल अर्पित कीजिए। एक चुटकी हल्दी डालना है, इससे आपका धन संबंधी परेशानी दूर होगा, वैवाहिक जीवन की परेशानी दूर होगी, लव लाइफ की परेशानी दूर होगी और साथ ही आप आपके बीच आपस में प्रेम बढ़ेगा और बृहस्पति भी मजबूत होगा। साथ ही हल्दी का तिलक भी लगाइएगा। अब हम बात करते हैं आपके दैनिक rashifal की। ईश्वर की तरफ झुकाव बढ़ेगा और काम के नए अवसर आपको प्राप्त होंगे। दिनचर्या आपकी बेहतर बनी रहेगी। आपका शुभ रंग रहेगा 1 जनवरी के लिए बैगनी और भाग्य साथ निभाएगा करीब 82%। साथ ही एकादशी की तिथि से दिन का शुरुआत हो रहा है, इसलिए इस दिन आपके सारे कार्य पूरे भी होंगे। भगवान विष्णु का नमन कीजिएगा और एक बार सुबह में हनुमान चालीसा का पाठ जरूर कीजिएगा। नौवें भाव का चंद्रमा शुक्र के साथ रहेगा और आर्थिक स्थिति आपकी मजबूत रहेगी। सबसे ज़्यादा भाग्यशाली आप ही रहने वाले हैं। उपहार की प्राप्ति होगी। आप इस समय निवेश कर सकते हैं। भाग्यशाली समय है और मौज मस्ती में आपका समय व्यतीत होगा। आप इस समय को एंजॉय कीजिएगा। प्रेम संबंध मजबूत होगा, बहुत शुभ रहने वाला है। मन चाहा आपको इसमें परिणाम देखने को मिलेगा और पूजा पाठ में मन लगेगा। घर का माहौल भी अच्छा बना रहेगा। तो दोस्तों, ये थी आपके दैनिक rashifal 1 जनवरी के। धन्यवाद। हम फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ।